तो हाय दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ आप अपने YouTube channel को कैसे verify करेंगे स्टेप बाय स्टेप। जब तक आप अपने YouTube channel को verify नहीं करोगे तो आप अपने YouTube channel के वीडियो पर ना ही आप थंबनेल लगा सकते हो, ना ही आप लाइव स्ट्रीम कर सकते हो, ना ही 15 मिनट के ऊपर के वीडियो को आप अपने YouTube channel पर अपलोड नहीं कर पाओगे। तो आज मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ आप अपने फ़ोन नंबर को कैसे verify कर सकते हैं, कैसे आप अपने YouTube channel को verify कर सकते हैं। आज मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूं और स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले अनिल टेक के चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन घंटी को प्रेस करना, जिससे आने वाला नोटिफिकेशन आपके पास आता रहेगा। अगर आप इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम कर सकते हैं, फेसबुक पर भी कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो मैं अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है।
तो जैसे कि मैं अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया हूं, उसके बाद आपको साइड में एक थ्री डॉट आपको दिखाई दे रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो, या रेड कलर का आपको एक एरो दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इसी पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको ऊपर तरफ थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और आपको एक ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हो डेस्कटॉप साइट का। तो आपको अपने मोबाइल को डेस्कटॉप साइट कर लेना है, जैसे कि आप देख सकते हो टिक इसमें लगा लेना है। तो मैं इसमें टिक लगा लेता हूं, आपको भी टिक कर लेना है, डेस्कटॉप साइड में कर लेना है आपको अपने मोबाइल को। तो जैसे कि मैं अपने मोबाइल को डेस्कटॉप साइड में कर लिया हूं, उसके बाद आपको क्या करना है, ऊपर तरफ आपको एक सर्च का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इसी पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको सर्च में जो भी लिखाया है इसको आपको हटा देना है। तो मैं इसमें क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है, जिससे सर्च में जो भी लिखाया है ये हट जाएगा। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो जो भी लिखाया था ये हट गया है। उसके बाद आपको क्या करना है, एक बार इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इसमें टाइपिंग करना है। तो जैसे कि W W dot com YouTube dot com आपको इसमें सर्च कर लेना है। तो जैसे कि आप सर्च करोगे तो नीचे तरफ भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक कर सकते हो। तो जैसे कि मैं पूरा लिख कर इसमें क्लिक करने वाला हूं, तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूं, आपको भी कर लेना है। तो जैसे ही आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने डेस्कटॉप साइड में यूट्यूब जो है ये ओपन हो गया है, जैसे कि आप देख सकते हो। उसके बाद आपको किनारे में एक लोगो दिखाई दे रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो। तो आपको इसी पर क्लिक कर लेना है, जैसे कि मैं अभी क्लिक कर लिया हूं, आपको भी कर लेना है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्विच अकाउंट का, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। मैं इसी पर क्लिक कर लेता हूं, आपको भी कर लेना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने आपका जीमेल आईडी आपके सामने आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो। और आप कौन से जीमेल आईडी को, कौन से चैनल को आप verify करना चाहते हो, तो उसी चैनल को आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि मैं नीचे वाले जो चैनल है इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। तो जैसे ही आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर से इसी प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा, जैसे कि आप देख सकते हो। उसके बाद आपको किनारे में एक लोगो दिखाई दे रहा है, इसी पर आपको क्लिक कर लेना है।
आपका जो जीमेल आईडी है, आपका जो चैनल है, ये सेलेक्ट हो गया है। उसके बाद आपको सेटिंग के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे कि मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ, सेटिंग के ऑप्शन पर आपको भी कर लेना है। जैसे कि आपको अभी दिखाई दे रहा है, इसी पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। जैसे कि आप देख सकते हो आपका जो चैनल है ये आ जाएगा, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है। तो मैं मोबाइल को रोटेट करके आपको दिखाने वाला हूँ। तो अभी आप देख सकते हो आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है। उसके बाद आपको क्या करना है, चैनल स्टेटस एंड फीचर्स पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इसी पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। उसके बाद आपके सामने एक इंटरफेस आएगा, इसको आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। मैं कंटिन्यू पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे तो आपके सामने फिर से एक नया फीचर्स आपको देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि आप देख सकते हो जो फर्स्ट स्टेप है ये पहले से इनेबल है, हमें सेकेंड नंबर का जो फीचर्स है इसको इनेबल करना है। उसके लिए आपको इस पर एरो पर क्लिक करना पड़ेगा। तो मैं एरो पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। तो जैसे ही आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने एक और नया इंटरफेस आपको दिखाई देगा, सेकेंड नंबर जो स्टेप है इसमें। तो जैसे कि आप देख सकते हो ऊपर तरफ मैं थोड़ा सा और स्क्रॉल कर देता हूँ। उसके बाद आपको एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा verify फ़ोन नंबर, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे कि आप देख सकते हो इसी पर आपको क्लिक कर लेना है। मैं इसी पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद यूट्यूब जो है ये क्रोम ब्राउज़र में आपको ले जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो कोई भी आपको ब्राउज़र सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि क्रोम ब्राउज़र आपको सेलेक्ट कर लेना है या आप कोई भी कर सकते हो। तो जैसे कि मैं क्रोम ब्राउज़र सेलेक्ट कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने एक और नया पेज ओपन हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो तो ये पेज आपको इस प्रकार दिखाई देगा। जैसे कि आप देख सकते हो verify करने के लिए आपके पास फ़ोन नंबर होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आपके उसी फ़ोन नंबर पर एक ओटीपी आएगा और उसी ओटीपी को हम इसमें सबमिट करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ऊपर में आपको दो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो। फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है ये टेक्स्ट का है और दूसरा जो कॉल का। अगर आप फर्स्ट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करते हो तो जो ओटीपी आएगा ये आपके मोबाइल नंबर पर आएगा, मतलब मैसेज में आएगा। अगर आप दूसरे वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करते हो तो आपके पास कॉल आएगा और उसके थ्रू आपको ओटीपी बताया जाएगा। तो मैं फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूं, आपको भी कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे तरफ एक ऑप्शन दिखाई देगा, जैसे कि आप देख सकते हो कंट्री का, सेलेक्ट your country का। अगर आप इंडिया से हो तो आपको इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि आपको साइड में एक एरो दिखाई दे रहा है, जैसे ही आप इसमें क्लिक करोगे तो जैसे ही आप इसमें क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत सारे कंट्री आपको दिखाई देगा और आप कहाँ रहते हो, कौन से कंट्री में रहते हो, इसको सबसे पहले सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं इंडिया में रहता हूँ, इंडिया को मैं पहले से सेलेक्ट कर चुका हूँ। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर इसमें देना है, जैसे कि आप देख सकते हो what is your phone number इसमें लिखाया हुआ है। तो मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ, आपको भी डाल लेना है।
तो मैं अपना फ़ोन नंबर डाल दिया हूँ। उसके बाद आपको गेट कोड पर आपको क्लिक कर लेना है। नीचे तरफ एक ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे कि मैं क्लिक कर दिया हूँ, उसके बाद आपके फ़ोन नंबर पर एक ओटीपी आएगा, इसको आपको इसमें इंटर कर देना है। तो मैं इसमें इंटर कर देता हूँ, जल्दी से आपको भी कर लेना है। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो मैं इसमें इंटर कर दिया हूँ, जो मेरे मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी आया है उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपका जो youtube channel है ये वेरीफाइड हो गया है, जैसे कि आप देख सकते हो इसमें लिखाया भी है।
तो इसी प्रकार आप अपने youtube channel को वेरीफाइड कर सकते हो, verify कर सकते हो, बहुत ही सरल है।
तो आज मैं आपको इसी के बारे में बताया हूँ, और वीडियो आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के पास शेयर करना। Thanks.